तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग मेरा हुलूबंसी स्वागत करता हूं आप सभी का हमारी इस यूटूब चैनल में जिसका नाम है अयोध्यकलास तो दोस्तों आज हम आप के लिए लेकर क्या हैं टू डिजिट्स और थ्री डिजिट्स नंबर की मल्टिप्लिकेशन करने की कई सारी देशी और विदेशी ट्रिक्स तो दोस्तों अगर आपने हमारे इस यूटूब चैनल को अवी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को सुरू करने से पहले एक कॉप्य और पेनल लेकर बढ़ जाई दोस्तों और को सॉल्व करते चलिए तो दोस्तों वीडियो को लाज्ट अगरूर देखें क्योंकि यह ट्रिक्स बहुत ही इंट्रेस्टिंग है तो बिना देरी के सुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक तो दोस्तों हमारी ट्रिक नमबर है है 23 multiply 44 तो 23 को 44 का करना दोस्तों को multiply करना है तो दोस्तों हमारी ट्रिक क्या है तो धान से आप देखिए यहाँ पर आपको एक कुछ डाइगराम देख रहा होगा इसमें यह steps है हमारी यह हमारी first step है यह हमारी second step है और यह हमारी third step है तो इसको इस नमबर की उपर किस तरीकी स हम लागू करेंगे उसको देखिए तो अबसे पहले देखिए एक arrow यहाँ से ऊपर की तरफ जा रहा है तो इसका मतलब है कि वह arrow यहाँ पर आएगा इसका मतलब 3 और 4 का हम यहाँ पर करतेंगे multiply तो 3 4 जा कितना हो जाएगा दोस्तों 12 हो जाएगा लेकिन हम 12 नहीं लिखें इस 4 का होगा इस 2 के साथ में और इस 4 का होगा 3 के साथ में और दोनों को add कर देंगे तो देखिए 4 जा 8 हो जाएगा दोस्तों 4 जा 12 हो जाएगा तो 8 और 12 कितना हो जाएगा हमारा 20 और केरी हमारी 1 है तो 20 और 1 कितना हो जाएगा दोस्तों 21 तो 21 का हम लिख देंगे हापर 1 क तो फोर बिडिंड का मत्लव तो फोर यह को समारे तो इसको कि बहुत जल्दी कर सकते हैं देखियेंगे number second करने की कोशिच करते हैं देखिए डारेक्ट हम कर रहा है 4 का पहले 2 में multiply कर देंगे इस तरीके से ये line हमारी उपर गई तो यह हमारी first step है यह हो जाएगा 4 to the 8 कोई carry नहीं आई यहाँ पर दोस्तों अब हम करेंगे cross multiply 5 का करेंगे 2 में 5 to the 10 5 का करेंगे 4 में 5 और 20 20 और 10 हमारा हो जाएगा तो 30 30 का लिए देंगे 0 carry हमारा 3 है अब हम कर देंगे 5 का 5 में multiply 5 5 जा हो जाएगा 25 25 और carry हमारी 3 थी दोस्तों तो 25 और 3 कितना हो जाएगा 28 दोस्तों तो यह देखि बहुत ही आसान ट्रिक है बहुत ही अच्छे से आप इसको perform कर सकते हैं अब यह दो question हमने आप पर दिये हूँ इसको जल्दी से आप solve परके comment section में इसका answer दें दोस्तों आवाते हैं हमारे trick number 2 पर तो देखिए trick number 2 क्या है हमारी विदेश्य trick है दोस्तों इसको हम किस तरीके जब हम करते हैं द्यान चे देखेगा आप देखिए सबसे पहले क्या लिखा है यह 32 लिखा हुआ है इसको हम lines के form में represent करेंगे क्या लिखाया है यह 32 32 हम किस तरीके से लिखेंगे देखिए दोस्तों देखिए आप यह वन टू और ये थ्री यह होगा है हमारा कितना थ्री होगा है अब हम लिखेंगे इस टू को यह हमने लिख दिया वन और ये टू कोई दोस्त लिखकत यहां तक दोस्तों अब हम लिखेंगे इस ट्वेंटी वन को किस तरीके से लिखेंगे देखें ट्वेंटी वन को यहां पर करे इसमें तो देखिए सबसे पहले हमको इसको लिखना है इसके बाद हम इन दोनों को लिखेंगे add करके वो सबसे last में इस वाले को लिखेंगे इस तरब देखिए कितने हमारे पास यहां पर जो है cross section है, यहां पर कितनी जगा पर line जो एक दूछरे को cut कर रहे हैं, तो देखिए है कितने टाइम रेदेंगें आपर तू रीटेंगे देखे आब हमको क्या करना है इसमें देखे Wash Ito it great four five six और यह सेवन तो दोस्तो कितना हो जाएगा यह सेवन हो जाएगा तो यहां स्मानीं से इसको solve कर सकते हैं दोस्तों एक और knos दोस्तों 1 कर देंगे, ओके आप देखिए क्या करना है, सबसे पहले हम इस वाले पार्ट को लेते हैं, इन दोनों का total करके लिखते हैं, और last में फिर इस वाले पार्ट को लेते हैं, देखिए कितने हैं, इसमें interesting point है, हमारे 1, 2, 3, तो हहाँ पर लिख देंगे दोस्तों, फिर 13 14 तो दोस्तो 14 तो लिखेंगे नहीं क्या लिखेंगे हैं पर 14 का हम लिखेंगे 4 लिख देंगे दोस्तों यह लिख दी हमने 4 केरी हमारा आगा है आपर 1 आगा है अब हम कर देंगे इधर वाले intersecting point का total देंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 और 1 हो जाएगा यह 9 दोस्तों यह बहुत ही easy trick है अभी मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा time लग रहा है नहीं तो आप इसको practice करके बहुत जल्दी आप इसको solve कर सकते हैं अब यह दो question मैं आपके लिए दे रहा हूँ हाँ आप इसको solve परके जल्दी से comment section में इसका answer दें ओके यह हमारी थी trick number 2 तो दोस्तों आब आते हैं हमारी trick number 3 पर हमारी trick number 3 देखे क्या है if sum of 1's digit number is 10 अगर किसी भी 2 digit number में 1's की place पर जो number लिखे हैं उनका total अगर 10 हो और 10's place digit is same और 10's place पर जो digit लिखी है वो same हो तो इसको किस तरीके से करेंगे दोस्तों दिहां से देखिए इन दोनों का total कितना होता है 10 होता है तब ही हम इस trick को follow कर सकते हैं देखिए किस तरी किसे करेंगे इन दोनों का multiply कर देंगे दोस्तों 7 और 33 का कितना हो जाएगा 7 थिरीजा 21 हो जाएगा दोस्तों और ये 5 है ये भी 5 है लेकिन इसमें से 1 को हम कर देंगे increase कर देंगे एक हो है 6 तो 5 और 6 का multiply कर देंगे 5 6 हो जाएगा दोस्तों 30 ये बहुत ही simple trick है ये हमारा answer आगा है चलिए एक और question हम करते हैं आपर दीखिए इन दोनों का total भी कितना है आपर 10 है उनका multiply कर देंगे 7 3 कितना हो जाएगा 21 हो जाएगा दोस्तों ये 2 और इसमें 1 increase कर देंगे तो 2 मे आते हैं दोस्तों multiply of three digits number पर three digits number का three digit number में multiply करना किस तरीके से हम परफॉर्म कर देंगे तो जिस तरीके से हमने टूर जिट नंबर में एक formula apply कर रहा था ओजी तरीके से formula इसमें भी हमारा है ये हमारी इसमें five steps follow होंगी first second third fourth and fifth कि किस तरीके इसको हम follow करते है ध्यान सेखेगा first step में क्या है हमारा arrow उपर गया है इसका मतलब ये two और three का हमको क्या करना है multiply करना है ये लिख दिया हमने two three जा six से लिख दिया दोस्तों इसके बाद आते हम second step पर इसमें cross multiply है तो देखे cross किस किस की बीच में है seven three one और two के बीच में इनका करेंगे seven three जा twenty one जा two twenty one और two हो ज जिए तो one का कई seven में इस तरीके से three का one में टू का इस two में इस तरीके से कि इसको multiply करना है देखेंगे दूस्तों ठीकर लिख देए three one's three two two 2iko 2ो जाएगत two you वंजा 7 तो 7 और 7 कितना हो जाएगा 14 14 में 2 को 8 कर देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा 16 तो 16 का कितने लिख देंगे हम 6 और carry हो जाएगी हमारी यव वन हो जाएगी चलिए बाते हैं 4th step पर तो देखें 4th step में क्या है यह क्रोस मल्टिप्ला है है यहाँ पर तो किस का होगा है यह यह 1 और 1 और 2 और 7 का होगा दोस्तों फटाफट मल्टिप्ला है करें देखें 1 1 तो 7 जब 14 14 और 1 हो जाएगा हमारा 15 और carry 1 है तो 15 और 1 कितना हो जाएगा 16 6 लिख देंगे carry हमारा 1 हो जाएगा अब last step पर क्या है इसका multiply हो जाएगा 2 और 1 का तो 2 1 जा हो जाएगा 2 2 में 1 गो add कर देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा 3 यह बहुती easy और बहुती अच्छी method है आप इसको use करके जो है किसी भी 3 digit number का multiply कर सकते हैं दोस्तों अब यह एक और question यहाँ पर लिखा हुआ आप इसको जल्दी से solve करक comment section में answer दें तो दोस्तों अब आते हैं हमारी trick number 2 पर यह भी 3 digit के multiply के लिए है बच इसमें फर्क क्या है हमारा है कि center में middle में जो है इसका क्या होना चाहिए 0 होना चाहिए और दोनों तरब जो है number same होना चाहिए तो देखे किस तरीके सा हम इसको करते हैं तो देखे 7 और 6 का multiply कर देंगे यहाँ पर कितना हो जाएगा दोस्तों 7 6 जा हो जाएगा हमारा 42 हो जाएगाए परप्रॉब्लम यहा पर 5 और 8 का multiply कर देंगे दोस्तों 58 कितना हो जाएगा 40 हो जाएगा अब हमको क्या करना है यह 5 का 7 में और 8 का 6 में multiply कर द VC egent принा देना देखे fiance 5 7 हो जाएगा 35 औ उनों को हम add कर देंगे तो हमारा answer हो जाएगा दोस्तों 83 और यह हमारा answer आगा है देखिए कितनी fast हमने calculation कर लिया है चलिए एक और question पर apply करते हैं इसका देखिए सबसे पहले इंका multiply करेंगे तो हमारी है विदेशी trick तो इस तरीके से हमने 2 digit number का multiply करना सीखा था उचे इस तरीके से 3 digit का multiply करने की process तो हम follow करेंगे तो ध्यान चे देखिए तो देखिए सबसे पहले इन numbers को हम जो है line के form में लिखेंगे तो देखिए यह केतना लिखा है 2 1 और 3 तो इस तरीके से हम इसमें line डो कर देंगे यह होगा है दोस्तों हमारी two lines यह होगा हमारी one line दोस्तों और यह होगा हमारी one two और यह three line होगी दो two three फिर हम करेंगे two को यह one और यह two आप करेंगे four को दोस्तों one two three और यह four तो आप लोग सोच रहा होगा यह कितना complicated होगा है तो देखिए किस तरीके से दोस्तों हम solve करेंगे ध्यान से देखिए गा पहली step में हम इसको लेंगे देखिए count करेंगे इसको three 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 two six three three nine three four 12 तो दोस्तों 12 होगा है तो 12 का कितना लिखेंगे हम यहाँ पर two लिखेंगे ओकेरी हमारा आगा है वन दोस्तों अब हम लेंगे किसको इन दोनों को ध्यान से देखिएगा अब हम लेंगे इन दोनों को तो कितने हैं इसमें intersection हमारे one two three four five six seven eight nine ten ten में one को प्लस कर देंगे कितना हो जागा दोस्तों 11 11 का one फिर से हमारी केरी बन आगी दोस्तों अब हम करे दोस्तों 20 20 का zero हो जाएगा केरी हमारी हो जाएगी अब two अब हम कर देंगे दोस्तों इसको और इसको eight देखिए कितने हैं यह one two three four five six seven seven में two को प्लस कर देंगे दोस्तों यह हो जाएगा nine अब लास्ट में बचे हमारे यह इनको भी count करके लिख देंगे one two three four five six तो यह हमार आंसर आगा है तो दोस्तों यह ट्री भी बहुत आसान है बहुत सिंपल है थोड़ी सी आप अगर मेहनत करेंगे तो जरूर आप जो है इसमें काम्याब होंगे इस ट्रिक को करने में चलिए देखिए अब यह question जो है आपके लिए solve करके जल्दी से comment section में answer दीजिए आते हैं 1111 divine इस तरीकित जो भी number होगे उसमें इस ट्रिक हमारी लागु होगी तो देखिए दोस्तों हमको करना क्या है यह हमारा 54 लिखा है दोस्तों तो यह हमने लिख दिया हैं पर 54 कोई problem यहाँ पर तो देखिए अब ये कितने डिजिट हैं हाँ पर 2 डिजिट हैं तो इसमेंसे ह तो हमको करके number को एड करते जाने हैं देखिए तो पहले हम फूर और 0 को एड करेंगे दोस्तों ठाओंग इतना हो जाएगा पर अब हम फाई और फॉर कारेंगे दोस्तों कारेंगा तो इसंता हुद हुद करेंगा जाओ हुद विसका इनाइन यह जाएगा अब हुआ है तो हमंने हमारा 125 लिख दिया दोस्तों अब हमारे पास यहां पर Casey लेकर यहां पर फ्लस करते हैं थरी digits हैं देखिए 1, 2, 3 तो 3, 3 digits को लेकर कि हम plus करेंगे देखिए इन 3 को करेंगे plus 5 plus 0 plus 0 कितना हो जाएगा दोस्तों 5 हो जाएगा अब इन 3 को कर लेंगे 2, 5, 7 7 और 0 दोस्तों 7 हो जाएगा अब इन 3 को कर लेंगे 1, 2, 3, 3 and 5 कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा अब इन तीनों को कर लेंगे दोस्तों 0 1 और 2 यह हो जाएगा 3 अब इन तीनों को कर लेंगे 0 0 और 1 तो यह कितना हो जाएगा 13800 75 दोस्तों यह हमारा आंसर आ गया है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरू करिएगा दुस्तों जैहिन वंदे मात्रम